हेलो विवन, वेलकम टू फार्मरोक्स यूट्यूब चैनल, फार्मरोक्स की यूट्यूब एज्यूगेशनल चैनल में आपका स्वागत है इन टोडेज वीडियो लेक्चर, वी विल स्टडी इन डेटेल अबाउट दे मेडिसिन्स पॉर लो ब्लड प्रेसर लो ब्लड प्रेसर की कंडिशन कहते हैं और मेडिकल टर्म्स में उसको कहा जाता है हाइपोटेंशन तो जब किसी परसन को हाइपोटेंशन होता है, लो ब्लड प्रेसर की कंडिशन होती है तो उसको control किस तरह से हम कर सकते है वो सबी के बारे में हम ये वीडियो लेक्चर में detail में study करेंगे कि में तो हमारा question ये है कि low blood pressure को control कैसे करे कि जब किसी person का blood pressure normal से काफी low हो जाता है तो ऐसी condition में उसको हम कैसे treat करे because ये condition ऐसे कि उसका जो main risk है कि बहुत सरी अलग-अलग complications हो सकते है low blood pressure के कारण कि जो हमारे अलग-अलग organ से organ system के जो function है उसके उपर असर पड़ सकता है और even काफील जब low हो जाता है blood pressure तो उसके करण patient की death भी हो सकती है तो ये condition को हम lightly नहीं ले सकते और main तो यही है कि low blood pressure को किस तरह से हम control कर सकते है तो ये सभी के बारे में हम ये video lecture में detail में study करेंगे आप सभी के support के करण और जो आप सभी ने एक support किया है हमें pharma rocks के one lakh subscriber complete होने में तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद है और उसी के कारण silver button की जो youtube creator avoid है उससे हमें सम्मानित किया गया है so thank you all of you for being in a one lakh family of a pharma rocks तो ऐसे ही updated रहिए pharma knowledge के साथ इसके लिए subscribe करिए channel को press करिए bell icon and never miss any video of pharma rocks pharma rocks का mobile application भी available है तो अगर आपके पास android mobile है तो google play store पर से आपको download कर सकते हैं और अगर आपके पास contact कर सकते हैं study material pdfs test series and video lecture वागिर आपको मिल जाएंगा यह हमारा help line number है 901632020 की जिसके भी आप contact कर सकते हैं तो इस तरह से test series video lecture and study material आप access कर सकते हैं फार्मा रॉक्स की एप उपर तो हमारा main question है आज का और topic भी है hypotension को किस तरह से control करें तो उससे पहले condition आपको पता होना चाहिए कि what is hypotension कि hypotension actual में है क्या और कैसे होता है उसके symptoms वगेरा क्या है तो hypotension मतलब कि low blood pressure का problem कि medical terms में जो hypotension है उसको कहा जाता है low blood pressure जो condition होती है उसको हम medical term में कहते है hypotension उसको हम कहते है hypotension तो उससे पहले हमने एक lecture बनाया था आपके लिए वो था high blood pressure के बारे में कि blood pressure जब high होता है तो उसको कहा जाता है hypotension उसको कहा जाता है hypotension और जब ये condition उससे reverse कि blood pressure low होता है तो उसको hyper के जगा कहा जाता है hypotension तो ये आपको अच्छे से याद रखना है hypotension and hypotension की hypotension की high blood pressure है और hypotension मतलब की low blood pressure कि जब आपको एक्जाम के अंदर questions पूछे जाए short notes वगेरा पूछे जाए तो अच्छे से आपको पहले questions को read करना होगा कि अगर आपको question पूछा गया है hypo लिखा है तो उसको आपको detail में discuss करना रहता है regarding low blood pressure और जब hyper लिखा हो तो उस वक्त आपको high blood pressure के बारे में लिखना है तो आज का जो main topic है hypotension तो जो medical term है hypotension वो use होता है for low blood pressure कि जब किसी person का blood pressure low होता है तो low blood pressure की जो condition है उसको हम कहते है hypotension और ये तो चलो हमने medical terms की बात की अब जो बात रहती है कि उसके measurement या फिर value तो low blood pressure की जब 90 60 से blood pressure आपका कम होता है कि 90 जो systolic और 60 जो diastolic pressure होता है यहाँ पे आप देख सकते है कि systolic mm mercury unit के अंदर 90 और diastolic की जो है 60 और उससे भी आपका blood pressure low है less than 90 60 ऐसा हम यहाँ पे लिखे तो वो condition कही जाती है hypotension की और blood pressure reading appears as a two number कि जो एक systolic और दूसरा diastolic so the condition in which blood pressure becomes the low that is called a low blood pressure तो detail में यह hypotension का lecture already available है यहाँ पे आई बटन पे आप क्लिक करोगे तो आपको hypotension का detail lecture में लेक्टर में लेक्टर के और जो mean sign and signs होते है symptoms होते है QoSys होते है वो सभी को हमने उसके part one lecture में भी discuss किया है hypotension के तो अभी ज़स्ट हम थोड़ा सब detail देख रहे है कि hypotension low blood pressure 90 की जो आपका systolic होना चाहिए and diastolic की जो 60 है उससे भी कौम blood pressure रहता है आपका तो low blood pressure की जो condition है वो आपके लिए बन सकती है life threatening मतलब कि जानलेवा हो सकता है ये की काफी low रहता है आपका blood pressure क्योंकि जो green zone गम कहते है कि ये है आपका 120 80 की जो normal है फिर जो low कहा जाता है 90 60 और उससे भी low जाता है आपका 60-40 होता है 50-33 होता है तो यहाँ से जैसे नीचे ब्लड प्रेसर की condition जाती है वो बनती है dangerous इसलिए आप जैको green में से yellow orange और फिर red color तो red मतलब कि काफी danger condition तो ये condition को कैसे treat कर सकते हैं उसके हम reasons जाने तो pregnancy के करण हो सकता है आपको low blood pressure heart related problem हो endocrine problem से dehydration blood loss हुआ है severe infection से allergic reaction से lack of nutrients in your diet उसके अलबा काफी दिनों तक bed rest रहा है काफी low intake रहता है salt cup के body के अंदर nutrition काफी poor है mal nutrition के condition है blood का volume decrease है heart problem है and low heart rate की जिसको हम कहते हैं bradycardia तो जो treatment के हम बात करते हैं treatment तो treatment एक दो तरीके से होती है एक तो depend on the causes कि कौन से causes के कारण आपको hypotension हुआ है तो समझो कि किसी person का blood volume decrease होने के कारण hypotension होता है तो उस वक्त हम treatment में क्या करेंगे कि उसका जो blood volume decrease हुआ है उसको हम increase करने का try करेंगे कि समझो कि उसका blood volume हम increase करवाते हैं तो automatically उसका blood pressure भी control में आ जाएगा nutrition में काफी पूर है तो उसको हम healthy diet देंगे proper nutrition प्रोवाइड करेंगे कि जिससे जो nutrition की deficiency है mild nutrition है वो एक बार समझो कि उसका ठीक हो जाएगा तो उससे भी patient ठीक हो सकता है उसके बाद low intake of salt in body ये उसका कोज है तो हम treatment के अंदर patient को दे सकते है salt salt या फिर salt water को यूज करके हम उसको hypotension को control करा सकते है second की prolong bed rest है तो bed rest रहा है patient का रूसके current hypotension हुआ है तो फिर उसको हम exercise करवाएंगे as well as हम उसको yoga करवाएंगे प्राणा ये वगेरा करवाएंगे जिससे क्या होगा कि उसकी जो body में फिर से वो स्पूर्ती आ जाए proper उसका जो body है healthy हो जाए और hypotension जो है वो उससे control आ जाए regularly exercise करे walking करे yoga करे तो जो bed rest के कारण body के अंदर जो complications हुए थे वो exercise है yoga है प्राणा है वगेरा करने से ठीक हो जाएगा heart problems के करण ये हो रहा है तो heart related जो problem से वो हम क्यों और करेंगे low heart rate रहता है bradycardia तो bradycardia की हम treatment करके भी low blood pressure को control में ला सकते है इसके लावा ये जो हमने previous slide में देखा कि pregnancy के करण ऐसा हो रहा है तो उस वक्त हम इसे safe medications देगे patient को कि उससे उसका blood pressure control में रहे heart problems हो तो वो ठीक करेंगे dehydration है कि जिसके अंदर कहिते हैं कि low water intake तो जब हम treatment का start करेंगे तो यही try करेंगे कि उसको अंदर proper hydration करवा दे कि treatment के अंदर increase करवा सकते है उसके अंदर water blood loss है कि अनेमिया जिसा है तो अनेमिया की जो medications होती है उससे उसका जो treat कर से कि blood loss है और blood loss के करेंगे अनेमिया हुआ है और अनेमिया के करण hypotension हो रहा है तो हमारा target रहेगा कि अनेमिया को ही हम ठीक कर दे तो automatically hypotension का की problem जो है वो ठीक हो सकता है फिर जो infections होने के reasons से तो वो infections के related हम उसको medications ते कि कोई bacterial infection viral infection से करण ऐसा हो रहा है तो उसके related treatment और कोई allergic reactions के करण हो रहा है तो उसको वो allergy ठीक करने के लिए anti-allergics जो medications होती है वो भी हम patient को दे सकते है तो main बात यह है कि causes related भी treatment होती है और symptoms related भी treatment होती है तो causes related हम इस तरह से कर सकते है symptoms related और जो specialized medications होते है वो भी हम try कर सकते है पेशन के लिए तो यह थे causes और उसके related हम जो suggestions कर सकते है patient के लिए treatment फिर symptoms तो dizziness है light headedness है कि मतलब कि headache हो रहा है dizziness है तो उसके related की patient को उसका CNS हम stimulant रखे mal nutrition की reason से उसको ठीक कर दे और जो उसके causes है वो और उसके बाद भी कोई symptoms related medication start करे तो भी हम patient को ठीक कर सकते है तो symptoms में nausea रहता है vomiting रहता है थाकान रहती है patient को dehydration रहता है concentration उसका weak हो जाता है क्योंकि एक तो body में थाकान होती है फिर dizziness जैसा रहता है और headache हो तो obviously ये तीन condition mix हो तो आपका concentration automatically कम हो जाती है तो आपके आसपास जो कोई काम कर रहा हो आप फूद अपने routine काम के अंदर concentrate नहीं कर पाते है तो इससे आपकी lifestyle पे भी effect पड़ता है vision blur हो जाती है फिर cold clammy and pale skin कि जो skin है वो काफी ठंड लिखती है आपको कि जब touch करते हो skin को तो आपको वो ठंड दिखती है rapid celebrating, fatigue, depression रहता है और कई बार patient unconscious भी हो जाता है कि जो हम कहता है कि patient completely अपना consciousness खो बेटता है completely unconscious हो जाता है तो ये सब condition produce होती है hypotension के अंदर diagnosis तो यूजरली आपका तूरंद जब उसका blood pressure चेक करो कि spigmo manometer की जो manual जो होता है और digital भी अप तो available है उससे भी आप तूरंद उसका blood pressure चेक करके पता लगा सकते है hypotension के कारण ये सब complications हुए है तो अब जो हमें बात करनी है वो है treatment के तो treatment के अंदर हम सबसे पहले तो आपको suggestions करते हैं always home remedies का उसके बाद second option हमारा medicines के समझे कि home remedies से जब symptoms उसके minor हो और home remedies से ठीक हो जाता है तो medications लेनी की जरूरत नहीं रहती फिर एक है बात healthy diet की कि आप diet आपका proper healthy बनाते है proper आप nutrients लेते है उसके बाद exercise आप अच्छे से करते है regularly और yoga प्राणायम वगिर आप करते है तो भी आपका body जो है वो healthy रहता है और कोई भी बीमारी नहीं रहती ना ही यह hypotension ना ही कोई दुसरे कोई complications because main तो बात यह है कि जब sedentary lifestyle हो जाती है मलब कि जो काफी दिन तक आप completely बैठे रहते हो exercise नहीं होती आपकी lifestyle के अंदर तो poor diet हो exercise ना हो तो वो बहुत सारे बीमारी जवगिरा को लेकर आता है तो यह सब तो main always common रहेगा कि आप exercise की habit रखो आप yoga करते हो proper आपके body के अंदर सभी nutrition हो कोई भी nutrition या फिर vitamins, minerals, किसी की भी deficiency ना हो आपका healthy diet ही ऐसा हो कि आप proper season wise जो vegetables मिलते है वो आप लेते हो as well as आपके routine खाने के अंदर जो हम कहते है Indian lifestyle के according to कि जो हम अलग लग खाने के जो habits होती है हमारी, कि जो healthy diets होता है कि आप regular खाने में आपका rice होता है, डाल है, रोटी है चावल वगेरा है as well as जो अलग अलग हम डाल वगेरा यूस करते है सबजिया होती है कि जो routine में अलग अलग आप सबजिया वगेरा खाते है तो आप nutrition पे भी ध्यान देते है, healthy diet लेते है, junk food वगिरा से दूर रहते है और ले तो भी minimum amount में और उसके बाद आप कुड़ा पर exercise करें तो इस सबसे ये सब conditions को हम treat कर सकते है उससे लावा भी समझो कि काफी complications से तो हम try करते है medicines और home remedies को भी हम apply करते हैं तो सबसे पहले सुरुवात करते हैं home remedies से कि जो घरेलू नुसके हम कहते हैं कि घरेलू उपा या फिर घरेलू नुसके कि जिससे आप blood pressure को control कर सके तो सबसे पहले तो use more salt if you have a problem of low blood pressure अगर आपको ये problem है कि आपका blood pressure बार-बार काफी low हो जाता है तो उसका एक reason ये हो सकता है कि आपके खाने के अंदर salt काफी कम है कि आप जितनी जरूरियात में जो चाहिए उससे काफी कम amount में salt ले रहा है कि जब आपका reason की जो हम कहते हैं cause ये है कि low intake of salt low intake of salt ये आपका reason है ये आपका reason है low blood pressure होने का तो इसका हम समझे के remedy हम देखे उसका उपाई हम देखे तो यही रहेगा कि increase salt increase the salt intake तो यही main proper बनता है कि जो reason होता है cause होता है और उसके related जब हम कोई proper remedy ट्राइ करें तो उससे automatically वो problem जो है वो कम हो जाता है तो reason था low intake of salt कि आप खाने में salt बहुत कम यूज़ करते हैं और उसके कारण low blood pressure का problem रहता है तो उसको ठीक करने के लिए आप salt का जो intake है वो increase कर सकते हैं और वो भी limit में because excessive लेने से फिर hypertension हो सकता है तो वो भी limit में बड़ जब जरूरत हो तब अब proper salt यूज़ करें कि जिससे आपका low blood pressure का problem ना हो उसके बाद हम देखें second, that is experts usually recommended the limiting salt in your diet because sodium can raise the blood pressure तो experts कहते हैं कि जब किसी person को कोई blood pressure का problem नहीं है उसका blood pressure normal रहता है तो उस वक्त जो expert ऐसा कहते है कि आप जो salt है कि जो हम कहते है sodium chloride NACL उसको proper limit में लिजए because उसके कारण आपका blood pressure increase हो सकता है कि जो sodium chloride के अंदर जो sodium होता है वो आपका blood pressure increase कर सकता है तो इसी reason के कारण कहा जाता है कि आप salt को limit में यूज़ करें बट जब आपका blood pressure normal से भी काफी low है कि जो हम कहें दे कि 90-60 जो है उससे भी काफी कम रहता है patient का blood pressure तो उसको 120-80 के आसपास लाने के लिए जरूरी है ये salt फिर अधर हम देखे तो तुलसी है beat है coffee वगेरा आप दे सकते है patient को कि तुलसी के जो पत्ते होते है holy busil जिसको हम कहते है वो आप try कर सकते है उसके अलावा coffee है फिर raisins वगेरा होते है leucorize का root है beet root का आप juice लेते है आपके diet के अंदर carrot का juice है salt water almond and milk rose merry है and lemon juice तो lemon juice से carrot juice वगेरा काफी फायदे हिमन रहते है home remedies के तोर पे in low blood pressure के समझे कि आप इस तरह का healthy खाना लेते है healthy आप यह सब लेते है कि rukidin में समझे कि सुबह आपका habit हो कि आप lemon juice लेते है या फिर beet root का juice लेते है carrot juice के समझे कि आप एक आपका lifestyle में एक time table बना दे कि आप समझे कि Monday को आप समझे कि beet root का juice लेते है फिर Tuesday को आप carrot का लेते है Wednesday को आप lemon juice लेते है फिर कोई एक दिन का आपका routine है कि almond and milk वाला आप दूद लेते है तो seven days का इस तरह से आप कोई routine भी बना सकते है कि जिससे proper आप आपका nutrition भी proper अच्छा कर सकते है उसके लबाद जो बात करें कि we can raise your blood pressure by drinking water and eating the more salt कि यह हम बात करें salt और यह water तो उससे तयार हुआ salt water तो salt water भी एक remedy है treatment है for low blood pressure lower blood pressure की जिसको hypotension कहते है और consider करते है हम कि lower than 90-60 mm mercury कि जो उसका unit है उससे भी आपका blood pressure low है तो इस वक्त हम इस तरह से patient के treatment कर सकते है if salt is causing the low blood pressure then take the salt and during the emergency we can give salt water to patient to increase the blood pressure तो यह है उसका main बात कि जब emergency होती है और emergency के अंदर patient का blood pressure काफी low गोया है तो उस वक्त उसका patient को का जो blood pressure है उसका increase करने के लिए हम उसको salt water जो है वो emergency में दे सकते हैं कि जसके कारण उसका blood pressure जो 90-60 से भी कम है वो increase करवा के हम 120-80 तक ला सकते हैं कि जब उसका blood pressure normal हो जाए और फिर से वो normal हो सके stable हो जाए patient और फिर उसके बाद आप अलग-अलग medication से फिर उसको treat कर सकते हैं तो आप हम proper list देख लेते हैं कि कौन से medicines use होते हैं for low blood pressure तो सबसे पहले phludrocortison यहाँ पर आप देख सकते हैं phludrocortison जो है वो काफी popular है phludrocortison acetate के जो tablets आते हैं as per the USB तो वो एक option है हमारे पास second है midodrine second is the midodrine midodrine hydrochloride के जो tablets उसके बाद pyridostigmine here you can see the pyridostigmine tablets as per the IP तो यह एक option है हमारे पास then caffeine coffee से तो मिल ही जाता है but उससे भी नहीं होता तो फिर आप externally caffeine जो है वो patient को दे सकते है फिर erythropoietin जो है किसमजो कि reason anemia है तो उस वाक्त erythropoietin के injection आप patient को दे सकते है and non-steroidal anti-inflammatory drugs कि जिसके अंदर popular है aspirin तो यह सब है medicines for low blood pressure अब सभी के बारे में detail में जानते है first है fludrocortison के जो यूज करते हैं low blood pressure के लिए तो fludrocortison is for low blood pressure while standing up this corticosteroid help to control the amount of sodium and fluid in the body कि जो amount of sodium है और fluid जो हमारे body के अंदर होता है कि salt और fluid में specially तो water हम कहे है तो उसका proper balancing करने में ये corticosteroid useful रहे था 0.1 mg orally use होदी है ये tablet and effective रहता है to treat the low blood pressure it is often considering as a medication for low blood pressure due to dehydration तो this is your MCQ pinpoint कि MCQ के अंदर यहां से question पूछा जा सकता है कि which of the following is considered as a medication for low blood pressure due to dehydration अगर reason dehydration है तो उस वक्त हम water और salt तो patient को देते ही है but phludrocortison उसको देने से फाइदा यह होगा कि ये medication क्या करेगी help करेगी control करने में sodium जो fluid से उसकी amount को proper balance करने में control करने में help करेगा this drug boost the blood volume ये medication क्या करती है blood volume को boost करती है which help in raise the blood pressure और आगे जाके वो help करेगा आपको blood pressure को increase करवाने में तो ये था phludrocortison acetate tablet as per USP as well as IP कि जो हमने देखा second है midodrine for low blood pressure तो midodrine hydrochloride 2.5 mg का ये tablet Rx only रहेगा proper prescriptions के साथ ही ये medications मिलते हैं अल्सो कॉर्टिको स्टेरोइड में भी ये साई है proper prescription medication से तो midodrine is often considering as a low blood pressure medicine तो ये खास अच्चे से याद रखे midodrine it is for people with chronic orthostatic hypotension chronic orthostatic hypotension के अंदर कौनसे medicine को यूज करें तो this is midodrine तो ये एक MCQ के लिए आपका pinpoint सकता है MCQ pinpoint it works by restricting the ability of blood vessel to expand which raise blood pressure की एक हमने कोज देखा था मैं आपको फिर से याद दिला देता हूँ की blood pressure increase होने का एक हमने reason देखा था की जो blood vessels होती है blood vessel वो हो जाती है wide blood vessels हो जाती है wide मतलब की वो क्या होती है एक्सपांड होती है अप समझो की ये blood vessel को expand होने से हम रोकते है it works by restrictsing the ability of blood vessels to expand की blood vessels की पास ability होती है expand होने की wide होने की उसको समझो कि हम रोकते हैं तो क्या होगा आपका blood pressure फिर से increase हो जाएगा कि जो wide होगी तो क्या होगा blood pressure decrease होगा बड़ समझो कि हम उसको रोकते हैं restrict करते हैं तो उसके करण क्या हो जाएगा blood pressure फिर से increase होगा तो मीडोड्राइन इस तरह से काम करती है मीडोड्राइन गुट्रन 2.5MG का ये टाबलेट रहता है तो ये बात है कि जब और्थोस्टेटिक हाइपोटेंशन कि ब्लड वेसल्स के वाइड डिनिंग होने के कारण कि जो नॉर्मल समझे कि ब्लड वेसल इस तरह से है ये नॉर्मल और वाइड होके उसका डायमिटर इंक्रीज हो रहा है ये वाइड हो गई है तो वाइड होके फिर से उसको ये नॉर्मल कंडिशन में लाने के लिए या फिर restrict करने के लिए expand होने से तो हम midodrine जो है वो patient को दे सकते है तीसरा medication है वो है pyridostigmin तो pyridostigmin is used to improve muscle strength improve the muscle strength in patient with a muscle disease muscles related disease हो और हो समझे कि आपके muscles weak है तो वो muscles को strong करने के लिए उसको strength देने के लिए हम pyridostigmin के tablets patient को देते है कि जिसकी strength रहती है usually 60 mg और यह रहती है prescription drug RX only जिसे कि myasthenia gravis के अंदर muscles जो है वो weak हो जाते है तो उसको proper strength देने के लिए हम यह medications देशे कि like जो myasthenia gravis से उसको treat करने के लिए हम pyridostigmin देते है कि जो muscles related disease है तो if it function by preventing the breakdown of a natural substance acetyl coline in our body कि हमारे body के अंदर जो acetyl coline होता है एक natural substance है और उसका breakdown करता है prevent preventing the breakdown of natural substance acetyl coline in our body and acetyl coline is necessary for healthy muscle कि muscles के healthy functions के लिए जरूरी होता है acetyl coline अब समझो कि कोई disease condition के अंदर आपके अंदर ये acetyl coline break हो जाता है उसका breakdown होता है तो उसके कारण क्या होगा muscles की जो healthy ने से उसके उपर affect परेगी और muscles जो है आपके weak हो सकते है तो उस वक जब हम prided or stigmin patient को देते है तो वो prevent करती है acetyl coline का breakdown और acetyl coline जो proper amount में help to relieve our fatigue कि जो fatigue कि जो हमें थाकान होती है और fatigue समझे कि आपका ठीक हो जाता है कि जो एक common symptom है low blood pressure का कि low blood pressure में हमने देखा कि muscles समझे कि weak है fatigue रहता है और उसके करण patient को blood pressure low हो जाता है तो समझे कि आपके muscles अच्छे होगे muscles में proper strength होगी healthy muscles होगे तो automatically ये symptom जो है वो completely disappear हो जाएगा और उसके करण अपका blood pressure भी control में आ सकता है फिर बात है caffeine की caffeine act as a central nervous system stimulant caffeine की जो हम tea या coffee लेते है तो उसके अंदर क्या होता है caffeine तो CNS को ये करता है stimulant और stop करता है drossiness dizziness वगेरा है तो उसको completely stop करता है और हमारा अंदर एक completely energy लाता है कि जिससे central nervous system stimulate होता है ये करता है तो ये करता है तो अफिर आपको ये हो रहा है ये लोग ब्लड ब्लड ब्रिसर या फिर आपका एक symptom से कि drossiness से dizziness से उसके करण भी आपका blood pressure low होता है या फिर low blood pressure के करण ऐसे symptoms आपके ऐसे हो रहे है तो caffeine can cause a temporary short term dramatic rise in your blood pressure कि अगर किसी person का blood pressure low है और उस वक समझो कि आप coffee या TB दे सकते कि काफी strong coffee बना कर उसको पिला देते है तो भी उसका blood pressure temporary normal हो जाएकर उसके बाद फिर आप hospitalized करके proper उसकी आगे treatment करवा सकते बट जो एक बात कहतेगी जो हम primary stage जो कहते है कि जब किसी patient को एक primary treatment मिल जाती है तो उसके कारण हम उसकी life जो है वो बच जा सकते है क्योंकि low blood pressure एक life threatening के जान लेवा हो सकता है तो जब तक आप patient को घर से hospital तक ना ले जाएगे समझो कि यहाँ पे patient घर पे है home और उससे आप hospital तक ले जाए तब तक उसको कुछ ना हो उसके लिए घर पे आप जो home remedies के तोर पे भी caffeine का हमने जिक्रे किया था कि coffee जो हम देते है या फिर salt water देते तो उससे temporary blood pressure increase हो जाता है और फिर आप hospitalized करके proper जो regular medication से उससे patient को stable करके आगे उसकी सारवार कर सकते है तो यह बात थी caffeine for low blood pressure उसके बाद एक option है हमारे पास erythropoietin का for the low blood pressure तो erythropoietin क्यों तो यह पूरा समझते है कि erythropoietin is recommended for low blood pressure treatment if the cause of low blood pressure is anemia अगर anemia के कारण आपको low blood pressure हो रहा है कि anemia के कारण fatigue भी होता है और उसके करण blood pressure low हो सकता है तो erythropoietin का जो injection कि जो आपका anemia क्योर करता है कि जो recombinant human erythropoietin alpha injection है कि जो हमने anemia का जो lecture बनाए था उसमें भी आपको इसके बारे में information देती कि erythropoietin के जो injection है वो दिये जाते है patient को कि जो काफी anemic होता है और उसको proper stable करने के लिए हम देते है RX only रहते है तो erythropoietin injection rally protein आप देख सकते है single dose subcutaneous या फिर intravenous use के लिए होता है ये तो erythropoietin is the best choice to increase the Rb से जिससे आपके RbC increase होते है and raise the blood pressure RbC increase होगे तो इसके करन anemia के और हो जाएगा और anemia के और हो जाएगा तो automatically low blood pressure का problems भी small हो जाएगा और आपका blood pressure फिर से rise होके normal हो जाएगा फिर non-steroidal anti-inflammatory drugs की जो low blood pressure के लिए हम prefer करते है कि aspirin वगेरा हम दे सकते है ibuprofen है कि non-steroidal anti-inflammatory drugs are used primarily to treat inflammation mild to moderate pain and fever वगेरा के लिए तो use करते हो आपको पता है but it is useful for one has inflammation along with low blood pressure की patient को low blood pressure और साथ में inflammation वगेरा भी है तो उस वक्त आप उसको ये non-steroidal anti-inflammatory drug भी दे सकते हैं बढ़ ये हमारी last choice है priority में नहीं रहेगा इसलिए हम ये last में discuss कर रहे है तो जिस तरह से मैंने starting से एंटक जैसे बताया है वो आपकी priorities रहती है medications के अंदर तो ये था आमारा special video lecture expert lecture on the medicines for hypotension pharma rocks के whatsapp ग्रूप जरूर से जोइन करिये 94261 80836 whatsapp helpline number है चैनल को subscribe करिये access करिये study material test series video lecture वगेरा pharma rocks के mobile app के उपर तो अभी download करिये अब pharma rocks अगर आपके बास android mobile है तो android आपको google play store पर से download करिये अगर आपके पास apple, iphone, ipad है तो app store पर से भी उसको download कर सकते हैं get the links इन्हे dixi rason board and download the app pharma rocks